उत्तर प्रदेश का चुनाव अपने पूरे शबाब पर है। हमने एक दौर देखा जब <clears throat> आदरणीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी साहब, अमित शाह जी और Yogi Adityanath जी ने लगातार दौरे किए, सभाएं करी उत्तर प्रदेश के अलग-अलग क्षेत्रों में। मोटे तौर पे अगर हम देखते हैं तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पूर्वांचल, बुन्देलखण्ड और अवध, ये चार हिस्सों में तो मोटे तौर पर बांट के देख ही सकते हैं। महोबा, बांदा, lalitpur, झांसी, ये तमाम जो इलाका है, चित्रकूट वगैरह, ये पूरा बुन्देलखण्ड कहला रहा है। बुन्देलखण्ड में गुर्बत बहुत है। पिछले दो तीन चुनाव में भाजपा ने लगातार स्वीप किया है, चाहे वो 2014 का लोकसभा का चुनाव हो, चाहे 2017 का विधानसभा चुनाव हो, चाहे चुनाव हो पिछला लोकसभा का 2019 का, क्लीन स्वीप किया। चारों की चारों लोकसभा सीट भाजपा को मिली, 19 की 19 सीट विधानसभा की भाजपा को मिली। इस बार ऐसा लगता है कि शायद कुछ हालात बदलें या कुछ वोटर्स में परिवर्तन हो, क्यों कि ये पूरा स्ट्रांग होल्ड है ऐसा जहां पर गुर्बत है, गरीबी है, क्षेत्र बहुत बड़ा है पर जो पॉपुलेशन है वो बहुत स्कैटर्ड है और वहां पर मतलब बिखरी हुई जनसंख्या है और वहां पर गरीबी बहुत है, पलायन है, लोग बाहर जाकर अपने लिए नौकरी तलाशते हैं, मजदूरी करते हैं, पानी की सख्त कमी है, किसानों का आत्महत्या करने का जो मामला देश भर में है उसमें सबसे ज़्यादा मामले चर्चित रहे हैं जो वो महाराष्ट्र का वो इलाका जिसको हम विदर्भ कहते हैं और एक ये क्षेत्र जो कि बुन्देलखण्ड कहा जाता है इसमें। तो अखिलेश यादव अभी हैं इस पूरे बुन्देलखण्ड के क्षेत्र के दौरे पर, जिसको वो विजय रथ यात्रा कह रहे हैं। उसमें उन्होंने शुरुआत करी बांदा से, महोबा होते हुए कल ये दो जगह हैं उनने कवर करी और अभी इस वक्त lalitpur में है आज 2 दिसंबर को। तो lalitpur की जो उनकी सभा है वो अभी चल ही रही है। उसमें जो मुख्य तौर से कल और आज में देखने में आया है कि वो गुर्बत का मसला उठा रहे हैं, गरीबी का मसला उठा रहे हैं, खाने और भोजन बिल्कुल स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं कि ये चीज़ है, अगर समाजवादी पार्टी सत्ता में आती है तो इस पर काम करेगी। इसके साथ साथ वो याद दिलाते हैं कोरोना काल को कि कैसे मजदूर वापस आए थे, कैसे बाहर काम करने वाले लोग वापस आए थे, पैदल चलना पड़ा था उनको, किन किन तकलीफ़ों से गुजरना पड़ा था, और उन सब तकलीफ़ों को वो निरूपित करते हैं वर्तमान राज्य सरकार यानी Yogi Adityanath जी की सरकार के ऊपर और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार के ऊपर। और इस तरह से वो ये इस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं कि आपके साथ ये सरकार नहीं थी।
दूसरा एक मुद्दा गुर्बत हुआ, ये जो कोरोना काल हुआ, ये साथ में वो लंबी लंबी लाइन लगवा देने वाला मामला करते की बात करते हैं और उसमें नोटबंदी को भी जोड़ लेते हैं। इसके अलावा वो एक टैक्टिकली मुद्दा लेके आ रहे हैं परिवार वाला, क्योंकि समाजवादी पार्टी पर लगातार सैफई, मुलायम सिंह यादव, उनका पूरा परिवार, अखिलेश, ये सब लोगों का ही प्रभाव है समाजवादी पार्टी में। तो वो ये कहते हैं कि जिनका परिवार है वही समझ सकते हैं परिवार वालों का दर्द। ये कहकर वो Yogi Adityanath जी, भारतीय जनता पार्टी, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, इनके द्वारा, बीजेपी के द्वारा लगाए जाने वाले परिवारवाद के आरोप को एक अपने तरह से डील कर रहे हैं। अब आने वाला समय बताएगा कि क्या वो इसको स्वयं लाकर कहीं बीजेपी के हाथ में तो एक मौका नहीं दे दे रहे हैं जिससे वो परिवारवाद पे हमला करे। वो शायद डिफेंस मैकेनिज्म के तौर पे उसको एक काउंटर करते हुए ये कह रहे हैं कि परिवार है इसीलिए तो हमको दर्द है। तो ये गरीबी, कोरोना काल, पलायन, भुखमरी, इन चीज़ों के ऊपर वो कटाक्ष कर रहे हैं, अपने वादे कर रहे हैं और जनता से अपील कर रहे हैं कि वो वोट करें। आइए देखते हैं।
हमें दुख हुआ समाजवादियों को, और वो तस्वीरें देख करके उसी समय फैसला लिया कि सरकार के खजाने से हमें कितना भी पैसा देना पड़े, लेकिन बुन्देलखण्ड की जनता को भूख से निजात दिलाने का काम समाजवादी लोग करेंगे। और याद होगा आपको, समाजवादी सरकार में समाजवादी पैकेट बांटे करते थे, जिसमें आटा था, चावल थे, आलू था, सरसों का तेल भी था। और कभी गरीब ने नहीं सोचा होगा कि सरकार की तरफ से घी और दूध का मिल्क पाउडर भी मिल जाएगा। समाजवादी लोगों ने उस पैकेट को बांटने का काम किया। और उसी समय मुझे याद है, ये हमारे सेरिया बिरादरी के लोग हमें मिले थे जब मैं देवगढ़ जा रहा था। देवगढ़ जब जा रहा था मैं, रास्ते में ये परिवार के लोग मिले और उस समय भी जो कुछ उनके पास था उन्होंने वो स्वागत में लेकर के आ गए। वही हाथों में उनके कनेर के फूल थे और जैसे कुछ सामान बनाया हुआ था, जिस तरीके से आज ये खाली कनस्तर बजा रहे थे, वहां भी कुछ बजाने का सामान ला करके स्वागत करने का काम किया। और मैंने देखा कि उनके पास रहने का कुछ नहीं है, ऐसे ही लकड़ी लगा करके पॉलिथीन में जीवन यापन कर रहे हैं। उसी समय खड़े होकर के सरकार समाजवादी पार्टी की थी, जिलाधिकारी को वहीं पर कहा कि इन सभी लोगों को और जितने भी lalitpur के गरीब लोग हैं उनको लोहिया आवास देने का काम करें। और याद होगा समाजवादी साथियों, 3 लाख वाला आल-, गरीबों का आवास इन लोगों को देना शुरू हो गया था। अगर lalitpur देवन देवगढ़ अगर आप जाओगे तो पाओगे इनका घर बना है। हम ये बातें इसलिए बताना चाहते हैं आपको, हम ये बातें इसलिए रख रहे हैं क्योंकि 4.5 साल का कार्यकाल आपने देख लिया होगा। 4.5 साल में इतना दुख, तकलीफ, परेशानी कभी गरीबों को नहीं मिली जितनी सरकार ने दी है। वो तस्वीरें कौन भूल जाएगा जिस समय लॉकडाउन लगा था और हमारे मजदूर भाइयों को दूसरी जगह से आना पड़ रहा था, जो दूसरे प्रदेश में काम कर रहे थे उन प्रदेशों से जब लौट करके आए तो ऐसी तस्वीरें कभी नहीं देखी होंगी किसी ने। जब हमारे देश का बंटवारा हुआ तब भी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने बैरिकेडिंग लगा दी और किसी भी मजदूर भाई को उत्तर प्रदेश में घुसने नहीं दिया। न जाने कितने दिन वो सीमा पर खड़े रहे, जहां पर गाय बांधी जाती थी, गौशाला थी, खाली मैदान था, वहां हमारे मजदूर भाइयों को रख दिया। भूखे प्यासे, बिना नहाए, बिना पानी के हफ्तों हफ्तों हमारे मजदूर भाई रहे। और तब रहे जब सरकार के पास सब कुछ था। अगर चाहती सरकार तो हमारे मजदूर भाइयों को पैदल नहीं चलना पड़ता। हमारी सम, हमारी सरकार होती तो एक भी मजदूर पैदल नहीं चलता, हमें बस लगानी पड़ती, सरकारी गाड़ियां लगानी पड़ती, चाहे डीएम की गाड़ी से भेजना पड़ता तो उन गाड़ियों से भेज करके अपने मजदूरों को घर और गांव पहुंचा देते। ऐसी तस्वीर और ऐसी खबर दुनिया में नहीं आई होगी जैसी lalitpur के एक बार आई थी। उसी समय पर, लॉकडाउन के समय पर, एक गर्भवती मां जो चली थी महाराष्ट्र से, पैदल चलते चलते आई और यहीं lalitpur की सीमा पर उसके बेटी पैदा हुई, लेकिन इस सरकार ने कुछ नहीं सुनवाई की। वो मां 2-3 घंटे वहां रही, उसके बाद अपनी बच्ची को लेकर के अपने गांव पहुंच गई।
कोई मदद नहीं पहुंची। जब खबर मैंने पढ़ी अखबारों में तो मैंने समाजवादी पार्टी के नेताओं को उसके घर पर भेजा और घर पर भेज करके मैंने कहा ये दूर से चल करके आई होगी, हो सकता है इसके परिवार के पास कुछ ना हो, उसका वही गरीब घर, वही टूटा फूटा घर पॉलिथीन से ढका हुआ था, कोई मदद नहीं पहुंची सरकार की तरफ से। अगर किसी ने उस मां की मदद की थी तो वो समाजवादी लोगों ने मदद की और एक लाख रुपए उस परिवार को पहुंचाने का काम किया। केवल मां की मदद नहीं, बल्कि जितने मजदूर हमारे गांव नहीं पहुंच पाए और घर परिवार से नहीं मिल पाए, बीच में ही उनकी जान चली गई, अगर किसी ने मदद की थी एक एक लाख रुपए की, तो समाजवादी पार्टी ने मदद करने का काम किया था। ये बात मैं इसलिए बता रहा हूं, ये बातें मैं इसलिए बता रहा हूं कि बहुत सत्ता में बैठे लोग कहते हैं परिवारवाद, परिवार, परिवार। मैं आपसे कहना चाहता हूं, जिनके परिवार होते हैं वही परिवार वालों का दुख समझ सकते हैं, जिनका परिवार नहीं है वो परिवार वालों का दुख नहीं समझ सकते। और ये हमें नहीं लगता कि योगी मुख्यमंत्री हैं, योगी नहीं है, ये मुख्यमंत्री योगी नहीं है, ये योगी वही होता है जो दूसरे का अपना दुख समझे। हमने तो यही पढ़ा है गीता में कि जो दूसरे का दुख अपना समझे वही योगी है। बताओ ये मुख्यमंत्री योगी हैं कि नहीं है? ये मुख्यमंत्री योगी हैं कि नहीं है? और उत्तर प्रदेश को क्या बना दिया इन्होंने? कहा था lalitpur में कि हवाई पट्टी बन जाएगी, हवाई अड्डा बन जाएगा। कभी आए होंगे बुन्देलखण्ड में तो कह के गए कि हवाई अड्डा बन जाएगा। बताओ lalitpur के लोगों, गरीब लोग हो, पहनने को चप्पल भी नहीं होगी। ये कहा था इन्होंने कि हवाई चप्पल पहनने वाला हवाई जहाज पे चलेगा। और अगर आप आंख खोलोगे, ध्यान से अखबार पढ़ोगे, तो अब तो इन्होंने हवाई जहाज भी बेच दिए हैं और हवाई जहाज जहां खड़े होते हैं वो हवाई अड्डे भी बिक गए हैं। और महंगाई इतनी बढ़ा दी है कि अब आपकी गाड़ी और मोटरसाइकिल नहीं चल सकती है। जो हवाई जहाज में बैठाना चाहते थे चप्पल वालों को, उन्होंने डीजल पेट्रोल इतना महंगा कर दिया है कि आपकी गाड़ी नहीं चलेगी, मोटरसाइकिल नहीं चल पाएगी। सौ रुपए पार हो गया कि नहीं हो गया पेट्रोल?
डीजल महंगा, पेट्रोल महंगी, हर चीज महंगी। ये कहते थे कि हम झोला लेके चले जाएंगे, झोला लेके चले जाएंगे। कभी किसी ने कहा था कि झोला लेकर के चले जाएंगे। हम गरीब लोग हैं, हम बाजार जाते हैं, अपने झोले में सब्जी, अपने झोले में सामान लेकर के आते हैं अपने परिवार वालों के लिए। इसलिए हमें पता है कि महंगाई क्या है और ये महंगाई जानबूझ करके बढ़ाई जा रही है। अगर ये चाहते तो महंगाई रोक सकते थे, लेकिन महंगाई ये नहीं रोक रहे हैं। ये महंगाई लगातार बढ़ती चली जा रही है। और आप लोगों ने देखा है, नोटबंदी हुई तो लाइन में लग गए हम लोग। जब बीमारी आई तो दवा के लिए, ऑक्सीजन के लिए, अस्पताल में भर्ती होने के लिए लाइन में लगे। अभी खाद में हम लोग लाइन में लग रहे हैं, खाद के लिए। ये पता नहीं कैसे भाजपा के लोग हैं, कोई फैसला लेते हैं उसमें लाइन में लगना पड़ता है, लाइन में लगना पड़ता है, लंबी लंबी लाइनों में। नोटबंदी हुई तो बताओ लाइन में लगे कि नहीं लगे आप? और जब दवाई की जरूरत थी तो आपको लाइन में लगना पड़ा कि नहीं लगना पड़ा? और आपको ऑक्सीजन और दवाई और बिस्तर के लिए लाइन में अस्पतालों में लगना पड़ा कि नहीं लगना पड़ा? इसलिए lalitpur वालों मन बना लो, इस बार लाइन में लग करके एक एक वोट इनके खिलाफ डाल देना, इनकी लाइन का पता नहीं लगेगा कहां चले गए ये लोग।